सभी किसान भाइयों को परमजीत सिंह का नमस्कार जी। मैं M K fruits farm, strawberry farm, पिंड नंगल, अबियाना, डिस्ट्रिक्ट रोपड़ से। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जो हम सभी किसान भाई पैडी की खेती करते हैं या किसी और फसल की खेती, मक्की हुआ, जैसे ये प्रॉब्लम गेहूं में भी कभी कभी आ जाती है, उसके लिए मैं एक आपको बताना चाहता हूँ। कभी कई किसान वीरों ने मेरे से ये कमेंट किया था, मेरे गांव के भी है और भी है रिलेटिव में, रिलेशन में, जो बोलते थे कि हम दीमक के लिए, sionkh के लिए क्या यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये जहाँ पे थोड़ा रेतीली ज़मीन होती है, ना ही डाकर होती है और ना ही ज़्यादा रेता, मिक्सी ज़मीन होती है, मिक्सी, उसमें ये प्रॉब्लम ज़्यादा आती है। ये हमारे पैडी को बहुत नुकसान करती है, ये गन्ने में भी आ जाती है। उसके लिए मैं आप लोगों से ये एक जो प्रोडक्ट है उसके बारे में, क्योंकि मैं किसी कंपनी की कभी ऐड नहीं करता, ना ही मैं कभी करूँगा, मैं खाली आपको सल्ट का नाम बताने की कोशिश करता हूँ। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, वो कोई भी कंपनी हो सकती है, लेकिन उसमें सल्ट सेम होना चाहिए तो वो काम अच्छा करेगा। ऐसी बात नहीं है कि यही कंपनी की लेनी है और लेनी है, ये कोई दिक्कत नहीं है, आप कोई भी ले सकते हो। और एक बात जो हमारे इस चैनल पे बताने से, ये जानकारी देने से पहले मैं आप लोगों से ये निवेदन करता हूँ, जो किसान वीर मेरे इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जो घंटी का निशान है, ताकि जब भी हम कोई ऐसी फार्मर रिलेटेड या कोई ए, समझ वाली या जानकारी वाली वीडियो डालते हैं तो आपके पास तुरंत इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। सभी किसान वीरों को बेनती है कि पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लीजिए आज आपको बता रहा हूँ, जो पैडी की खेती करते हैं उसमें कई बार दिक्कत आ जाती है कि हमारा जो पैडी है उसमें ए, खेत में प्लांटेशन करने के बाद पंद्रह बीस रोज़ के अंदर अंदर एक दीमक की प्रॉब्लम आ जाती है, जो काफ़ी नुकसान करता है, जड़ को ख़त्म कर देता है, तो वो पौधा अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाता, जब मर जाता है। उसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम क्लोरोपेरीफास डालते हैं कि एक लीटर डाल दिया उससे कुछ नहीं होगा, या तो आप क्लोरोपेरीफास तीन लीटर एक एकड़ में डालो तब उसका असर जाएगा, नहीं तो आप अगर देसी इलाज करना है तो आप जो हींग होती है हम सब्जियों में भी डालते हैं, उसको आप एक तोला हींग जो होती है दस ग्राम, उसको एक पन्नी में लपेट के कपड़े में, जो हल्का पतला हो चुन्नी जैसे होती है दुपट्टा, उसमें पानी के जहाँ से पानी खेत में जाता है वहाँ नक्के पे यहाँ पे टक रहता है, वहाँ लगा सकते हो, वो घुल घुल के अपने आप चला जाएगा। लेकिन उसमें एक ज़रूर है कि जो इसकी ए, मात्रा है उसके बारे में है, वो बढ़िया होनी चाहिए हींग, तभी असर करेगी। फटकड़ी भी आप डाल सकते हो, जो देसी इलाज है। अगर आप पेस्टिसाइड में जाएंगे तो एक ये देखो, इसका सल्ट मैं बता देता हूँ, फेनप्रो पैथरीन थर्टी प्रतिशत ई सी ये सल्ट है, इसका कंपनी कोई भी हो सकती है। ये डलती है ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ में। ये एक लीटर किसान वीरो चार किले में एकड़ में डलेगा। सो इसको आपको डालना है तो आपका जो दीमक का समस्या है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि इसका चालीस दिन असर रहता है, तब तक पूरा जो जीरी है, पैडी है, धान है, वो ग्रोथ कर जाता है। उसके बाद इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। आप एक बार फिर देख सकते हो, हम एक जो और डालते हैं पाउडर नुमा भी आता है, हम वो भी डाल देते हैं, लेकिन वो पत्थर पे चढ़ा रहता है, उसके कारण हमारी ज़मीन को नुकसान भी होता है। सो लिक्विड में आप डालो अच्छा रहेगा। एक कम पैसे है, ये छः सौ रुपये की एक लीटर है। देख लीजिए, लीथल जो क्लोरोपैरीफास हम डालते हैं वो भी ढाई तो ढाई सौ तीन सौ रुपये की प्रति लीटर है, उससे सस्ता भी है और बढ़िया है। और ये देखो, मैं आपको जीरी भी दिखा देता हूँ, इसमें कोई भी धान, ये रेतीली ज़मीन है, ये देखो। एक बात और है, जब आप बट्टों पे स्प्रे करते हो उस पे लिए आपको बता देता हूँ कि आपको स्प्रे करनी है खाली नॉमिनी गोल्ड प्लस हमने इसमें एफएमसी जो डीला मारने वाली दवाई है वो रला के बट्टों पे कर दी है। देखो ये बट भी बिल्कुल सूखने लग गया घास। इससे अच्छा है ये मारा करो, राउंड अप से जीरी का भी नुकसान होता है और पर्यावरण का भी नुकसान होता है। सभी किसान वीरों को परमजीत सिंह का आज के लिए इतना ही, नमस्कार।